नमस्कान में प्रियंका ओल्ट नीउस से पस्चिम मंगाल कॉंग्रेस के ट्विटर हैंडल से 20 तून को एक तस्वीर ट्वीट किया गया जिसके साथ यह दावा किया गया कि इस ब्रीज का उध्वार्टन तीन महीने पहले ही प्रधान मंत्री मोधी द्वारा किया था जो अब ही रखी थी और उध्गार्टन के तीन महीने बाद ही गुजरात के जामनगर जूनागड हाइवे का यह ब्रिच टूट गया है एक ट्विटर यूजर वैदेही सचिन जो खुद को आफ्टरनूम वाइस निउस्पेपर की संपादक बताती है उन्होंने भी इसी दावे से तो तस्वीरें ट्वीट की है तो क्या वास्तम में जामनगर जूनागड हाइवे का कोई ब्रिच उध्गार्टन के तीन महीने बाद ही तूटकर गिर गया है जब और्ट्यूस ने इस तस्वीर की गुगल रिवर्स में सर्च की तो हमें गुजराती में लिखा एक लेक मिल एसील के सातूरड गाउं के पास एक ब्रिच उनिस जून को गिर गई थी इस घटना की ज्यादा जानकारी के लिए हमने गाउं के सरपंच जीतेन सिंग जड़ेजा से संपर्ग किया जिन्होंने हमें बताया कि यह ब्रिच पचास साल से भी ज्यादा पुरानी है और प्रध जिसका मतलब होता है कि यह ब्रिच उनकी उम्र से भी ज्यादा पुरानी थी सातूरड गाउं के और कुछ स्थानी लोगों से जब हमने संपर्ग किया तो हमें उस जगह का एक्जाक्ट लोकेशन पता चल गया उस लोकेशन के कोडिनेट्स हमने गूगल मैप से निकाले और कि यह से Google Earth पर देखने की कोशिस की क्योंकि Google Earth सैटलाइट तस्वीरों की हिस्टरी रखता है तो क्या Google Earth इस ब्रिच की तस्वीरे मौझूद है और अगर है तो कब से है जब हमने इस ब्रिच के स्टोरिकल इमेज देखने के लिए इस कोाडिनेट यहां Google Earth पर डाले तो आप अमकर तेख सकते हैं कि हमें कुछ इस तरह का दिर्ष दिख रहा है और यह प्रेख है है यह जो आप य inici कर लोग प्रेख का थीयरो डेख रहा है और इस उत्प्रिज के हिस्टेरीकल इमीज तेखें गे हम तो यह हमें दिख रहा है कि 2009 से 2018 तक का historical image यहां पे उपलब्द है. तो हम दीरे दीरे ऐसे बैक जाके देखेंगे कि 2009 तक में क्या दिख रहा है, हमें वो ब्रिज की तस्वीरें दिख रही है या नहीं दिख रही है. तो आप देखें कि 2009 में इस तरह से तस्वीर दिख रही है. अगर आप देखेंगे तो यहां पे इस ब्रिज की परशाई भी देखी जा सकती है. इसका मतलब है कि यह तस्वीरें ब्रिज की जो तस्वीर है वो गूगल अर्थ पर साल 2009 से उपलब्द है. इसका मतलब यह है कि यह तीन महीने पहले ऐसी कोई ब्रिज की उद्गार्टन होई नहीं सकती जिसकी तस्वीर गूगल अर्थ पर साल 2009 से उपलब्द है. इसके बाद भी इस ब्रिज की एप्रॉक्सिमेट टाइम बता करने के लिए हमने राजकोट के रोड और बिल्लिंग डिपार्टमेंट के एक इंजीनियर से संपग किया जिन्होंने हमें बताया कि इस ब्रिज को कम से कम 45 साल पहले बनाया गया था और सोशल मीडिया पर किया जा रहात दावा बिल्कुल गलत है और इस ब्रिज का उद्भाटर में प्रधान मंत्री मोदी ने नहीं किया था धन्यवाद